Dosto ish video में मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने Gallery ke photo se pdf kaise banate hain, वो भी फ्री में। तो अगर आप अपना खुद का एक नया Pdf बनाना चाहते हैं, आपके पास कोई डॉक्यूमेंट है, कोई Photo है, नोट्स है, कुछ भी है, उसका आप अगर Pdf file बनाना चाहते हैं तो कैसे आप बनाएंगे, चलिए मैं आपको बता देता हूं। और इसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे अपना मोबाइल। तो दोस्तों सबसे पहले आपको आ जाना अपने मोबाइल में और आपको इंटरनेट ऑन कर लेना है। फिर आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर आपको सर्च करना है स्मॉल Pdf, आपको ये सर्च कर लेना है। जैसे आप ये सर्च करेंगे तो आपको सबसे पहले नंबर पर एक वेबसाइट मिलेगी स्मॉल Pdf डॉट कॉम, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार की स्क्रीन आ जाएगी। अब यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे Pdf से रिलेटेड, जैसे कि Pdf to Word, Pdf file को मर्ज करना, जेपीजी से Pdf बनाना, ई साइन करना, ये सब आप कर सकते हैं। यहाँ पर आपको क्लिक करना है सी ऑल Pdf टूल्स। अब देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा Pdf कन्वर्टर, तो आपको इस पर क्लिक करना है। आप चाहें तो डायरेक्ट ये सर्च कर सकते हैं Pdf converter by small Pdf, तो आपके सामने डायरेक्ट ये पेज आ जाएगा। इस पेज पर आने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा चूज़ फाइल। इसके किनारे देखिए एक एरो बना हुआ है, इस पर क्लिक कीजिए तो आपका इमेज जहाँ पर भी है वहाँ से जाकर अपने इमेज को सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आपका इमेज गूगल ड्राइव में है वहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए, अगर आपका ड्रॉप बॉक्स में है तो वहाँ से कर लीजिए। लेकिन मेरा जो इमेज है वो डिवाइस में पड़ा हुआ है, तो यहाँ हम डिवाइस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा Gallery या फिर मीडिया पिकर, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके मोबाइल की Gallery ओपन हो जाएगी। Gallery में जाने के लिए आपको यहाँ पर देखिए तीन लाइन दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा recent image, video, audio, download, ये सब। अब यहाँ से आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा Gallery का। यहाँ पर फाइल मैनेजर का भी ऑप्शन है, फ़ोटोज़ का भी ऑप्शन है। तो यहाँ से हम चले जाते हैं Gallery में। Gallery में आने के बाद यहाँ पर आपको अपना वो Photo सेलेक्ट कर लेना है जिसको आप Pdf में डालना चाहते हैं। तो ये देखिए मेरे पास ये चार Photo हैं नोट्स का, तो इन सबको मैं ऐसे ऐसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। जितने भी Photo हैं सबको बारी बारी से सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद आपको ऊपर ऑप्शन मिलेगा डन का, इस पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सभी फ़ोटोज़ यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कौन-कौन सा Photo आपने सेलेक्ट किया है। अगर किसी Photo को रिमूव करना है तो उसके ऊपर आपको डिलीट का आइकन दिख जाएगा, उसको यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। अगर आपको और भी Photo ऐड करना है तो नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा ऐड फाइल्स, इस पर क्लिक करके आप और भी Photo को ऐड कर सकते हैं। अगर आप इसमें और भी सेटिंग करना चाहते हैं तो नीचे आपको सेटिंग का आइकन दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप पेज साइज सेलेक्ट कर सकते हैं, ए फोर, ऑटो, लेटर। इसके बाद आप इसका यहाँ डिजाइन सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि लैंडस्केप, पोर्ट्रेट या ऑटो। तो यहाँ पर मैं ऑटो रहने देता हूँ। और मार्जिन के लिए यहाँ पर दिया हुआ है, लेकिन इसको हम अभी स्किप कर देते हैं। फिर यहाँ पर आपको क्या करना है, कन्वर्ट पर क्लिक कर देना है। जब आप सारी सेटिंग कर लें तो कन्वर्ट पर क्लिक कर दीजिए। अब आपको थोड़ा सा वेट करना है। जैसे आप कन्वर्ट पर क्लिक करेंगे तो आपका Pdf file बनकर रेडी हो जाएगा। आप चाहें तो इस Pdf file का नाम भी एडिट कर सकते हैं। यहाँ देखिए पेंसिल का आइकन है, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आप इसका नाम रीनेम कर सकते हैं।
तो यहाँ पर मैंने इसका नाम रख दिया है नोट्स। अब अगर आप इस Pdf को डाउनलोड करना चाहते हैं तो नीचे आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप इसको किसी और फॉर्मेट में एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ एक्सपोर्ट एज पर क्लिक कर दीजिए, आपको बहुत सारे फॉर्मेट मिल जाएंगे, उसमें आप इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो हमें डाउनलोड करना है तो यहाँ पर मैं डाउनलोड पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे आप डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो आपका Pdf file डाउनलोड भी हो जाएगा और ये ओपन भी हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं मैंने इन चार Photo को सेलेक्ट किया था और ये Pdf बन चुका है और ये ओपन भी हो चुका है। अब देखिए Pdf बनाने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि क्वालिटी में बिल्कुल भी गिरावट नहीं आती है। तो देखिए यहाँ पर जो मेरा Pdf है वो पूरी तरीके से बनकर रेडी हो चुका है बिल्कुल फ्री में। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।